हेलो एवरीवन, हम देख रहे हैं subject numerical methods in chemical engineering और इस सब्जेक्ट के अंदर अभी जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है unit number two, solution of algebraic and transcendental equations. Okay, चलिए अब इस यूनिट के अंदर अभी तक हमने दो मेथड के बारे में डिस्कस किया है। वो कौन-कौन सी थी? तो पहली थी bisection method और दूसरी थी मेथड ऑफ फॉल्स पोजीशन, या उनको बोलते हैं regula falsi method, right. So ये दोनों मेथड के बारे में हमने डिस्कस किया था। ये मेथड के बेस पे एग्जाम्पल किस तरह से कैलकुलेट करना है वो भी हमने देखा था, राइट। सो आपको ये दोनों मेथड जो है आपको समझना है तो आप प्रीवियस वीडियोस जो है वो आप पहले देख सकते हैं। ओके, तो चलिए आज हम इस वीडियो के अंदर क्या देखेंगे, तो आज हम इस वीडियो के अंदर एक नई मेथड देखेंगे, वो है secant method. ओके, तो ये जो secant method है या कोई भी मेथड ले लो ये यूनिट की, तो ये यूनिट में हम एक्चुअली करते क्या है, तो ये यूनिट में हम फाइंड करते हैं सॉल्यूशन। जो भी इक्वेशन दिया होता है या तो फंक्शन दिया होता है उनका सॉल्यूशन, यानी कि हम बोले तो रूट फाइंड करते हैं, गेटिंग that means x की वैल्यू भी फाइंड करते हैं। अब ये कहाँ से मिलती है, तो उनके लिए मैं सिंपल सी बात बोलता हूँ, मैंने ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि ये जो हमारी एक्स एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस को हमारा फंक्शन जो है वो कहाँ पे इंटरसेक्ट करता है, जो पॉइंट पे इंटरसेक्ट करता है वो पॉइंट हमारा क्या हो जाएगा, एक्स, यानी कि answer root, that means solution हो जाएगा गिवन इक्वेशन का, राइट। तो यही हमें फाइंड करना है। ऑलरेडी हमने bisection method से, regula falsi method से यही चीज़ की थी, यानी कि रूट ही फाइंड किया था। तो आज हम secant method से देखेंगे किस तरह से फाइंड करना है वो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं secant method. तो सी यहाँ पे लिखा है, देखिए secant method, और उसको क्या बोला जाता है, Chord method. ओके, चलिए, तो ये जो मेथड है उसके लिए भी हमें, जैसे हमने प्रीवियस दो मेथड देखी है उसमें दो पॉइंट चाहिए थे इनिशियली, वैसे ही यहाँ पे भी हमें दो पॉइंट चाहिए। ओके, वो कौन-कौन से पॉइंट, तो पहला एक पॉइंट है कौन सा, ये एक्स एन माइनस वन, दूसरा जो पॉइंट है वो है एक्स एन। और अभी ओके, ये दो जो पॉइंट मिले हैं वो पॉइंट पे फंक्शन जो है वो कितना है, तो देखिए ये आया एक्स एन माइनस वन पे और ये एक्स एन पे। अब ये जो दो पॉइंट आए उनको हमें ज्वाइन करना है, यानी कि ज्वाइनिंग लाइन आती है वो, यानी कि कॉर्ड जो है दो पॉइंट के बीच में गिवन फंक्शन के लिए, राइट, वो एक्स एक्सिस को कहाँ पे इंटरसेक्ट करता है, तो देखिए यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है, उसको नाम देना है हमें एक्स एन प्लस वन, वो पॉइंट को, राइट। अभी हमें फाइंड क्या करना है, ये हमारा फंक्शन है, ये जो कर्व आपको दिखाई दे रहा है ये y equal to f x, वो एक्स एक्सिस को जहाँ पे भी इंटरसेक्ट करता है वो पॉइंट हमारा आंसर है, उसको यहाँ पे जो है डिनोटेट किया है एक्स स्टार से किया है, राइट, यानी कि रूट मीन्स सॉल्यूशन है गिवन इक्वेशन का, ये हमें फाइंड करना है। अभी हमने ये दो पॉइंट के बीच में लाइन ज्वाइन की तो हमें क्या मिला, ये x n plus one point मिला, मीन्स ये एक्स स्टार के नज़दीक आए, ओके। अभी हम फिर से सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे, नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन फाइंड करेंगे, तो ये जो हमारा आंसर है एक्स स्टार उसके और नज़दीक हम आते जाएंगे, गेटिंग। चलिए ये तो सिंपल सी बात हो गई प्रोसीजर की। अब देखिए यहाँ पे जब हम एग्जाम्पल करेंगे तब हम लिखेंगे क्या, तो मान लो कि हमने प्रीवियस मेथड में भी देखा था ये एक्स एन माइनस वन जो है उसको मैं बोलूँ एक्स जीरो, तो ये एक्स एन क्या हो जाएगा, एक्स वन हो जाएगा, यानी कि एन की वैल्यू मैंने क्या ली है, वन ली है, गेटिंग। तो ये एक्स एन प्लस वन जो पॉइंट हमें मिला उसको क्या बोलेंगे, एक्स टू। अब उसके बाद जो पॉइंट मिलेगा उसको क्या बोलेंगे हम, एक्स थ्री बोलेंगे, राइट। तो सेम ही है, सिर्फ यहाँ पे लिखने का जो तरीका है वो थोड़ा डिफरेंट है। चलिए अभी ये कब होगा, तो सी यहाँ पे एक बात बताता हूँ कि जो दोनों पॉइंट जो है हमारा x n and x n minus one, वहाँ पे हम फंक्शन फाइंड करेंगे, उसको बोलेंगे x f of x n and f of x minus one. अभी ये दोनों फंक्शन की वैल्यू जो हमारी इक्वल आ गई, ओके, तो हमें नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन यानी कि एक्स एन प्लस वन जो है वो हमें नहीं मिलेगा। वाई? बिकॉज जो दो पॉइंट के बीच में जो हम लाइन ड्रॉ कर रहे हैं वो जो कॉर्ड है वो कैसा हो जाएगा, हॉरिजॉन्टल हो जाएगा, दैट मीन्स एक्स एक्सिस के पैरेलल, ओके। सो वो टाइम पे हमें इंटरसेक्शन पॉइंट एक्स एक्सिस पे मिलेगा ही नहीं, तो हमारा जो नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन है वो हमें नहीं मिलेगा, ओके।
ओके, तो यहाँ पे ये आपको कंडीशन देखनी है और नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन जो फाइंड करना है उसके लिए कौन सा इक्वेशन, तो देखो ये equation x n plus one का ये एक, एक इक्वेशन है, वो आपको याद रखना है। ये इक्वेशन यूज़ करके हम जो है नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन जो है वो हम फाइंड करेंगे। वो क्या है, तो see x n minus one into f of x n minus x n to f of x mi x n minus one divided by f of x n minus f of x n minus one. तो ये जो सारी वैल्यूज़ जो है वो एंटर करेंगे तो आपको नेक्स्ट एक्स की वैल्यू मिलेगी। ओके, तो ये बहुत इजी है। जैसे हम प्रीवियस मेथड के अंदर देखा था हम इंटरवल लिखते थे ना x zero to x one, यहाँ पे इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, तो ये एक अच्छी बात है। तो चलिए हम देखते हैं अभी ये secant method से किस तरह से एग्जाम्पल को हमें कैलकुलेट करना है। तो डायरेक्टली हम एक एग्जाम्पल ही देखते हैं ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो सी यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, use the secant method to find approximate root of x cube equal to two x plus one. Okay, तो ये हमें एक इक्वेशन दिया हुआ है, तो हम उसको इस तरह से लिख सकते हैं एक्स क्यूब, ये टू एक्स प्लस वन जो है उनको हम लेफ्ट साइड लाते हैं, तो टू एक्स जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा और वन भी प्लस है तो वो माइनस वन हो जाएगा, इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं जीरो, और उसको ही हम क्या बोलेंगे एफ ऑफ एक्स बोलेंगे हमारा फंक्शन। सो ये लिखा है देखिए f of x equal to x cube minus two x minus one. चलिए तो अभी यहाँ पे हमारा इनिशियल पॉइंट भी दिए हुए हैं, क्या लिखा है by taking x zero equal to one point five and x one equal to two. तो ये इनिशियल पॉइंट दिए हुए हैं, तो जो पॉइंट दिए हुए हैं वो पॉइंट के ऊपर हमारा फंक्शन कितना आता है वो हम फाइंड कर देंगे। तो एक्स जीरो इक्वल टू क्या है हमारा वन पॉइंट फाइव, तो ये जो पूरा हमारा फंक्शन है उस पर हम एक्स की जगह पे क्या रखेंगे वन पॉइंट फाइव, यानी कि one point five cube minus two into one point five minus one करेंगे तो हमारा जो आंसर है फंक्शन का, इसको डिनोटेट किया है एफ ऑफ एक्स जीरो से, वो आएगा minus zero point six two five. Similarly दूसरा जो पॉइंट है x one equal to two, तो वो पॉइंट पे हमें फंक्शन फाइंड करना है तो उसको डिनोटेट करेंगे एफ ऑफ एक्स वन और उसका आंसर थ्री आएगा। वो किस तरह से आएगा, तो ये जो फंक्शन का इक्वेशन हमें दिया हुआ है उसमें हमें x की जगह पे क्या रखना है टू, यानी कि टू क्यूब हो जाएगा minus two into two minus one, तो eight minus four minus one, तो आंसर हमारा क्या आएगा थ्री आएगा।
राइट। तो सी अभी ये f of x zero and f of x one ये दोनों सेम है नहीं है, दोनों नॉट इक्वल है। देखो ये कंडीशन आपको चेक करनी है, राइट। सो ये दोनों इक्वल नहीं है तो हम secant method जो है वो यूज़ कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन फाइंड करने के लिए, यानी कि x n plus one find करने के लिए एक बात आपको अच्छी तरह से याद रखनी है, राइट। तो ये जो दो इनिशियल पॉइंट है वो पे फंक्शन जो हमारा आता है वो दोनों इक्वल नहीं आना चाहिए, राइट। ओके, तो चलिए, तो यहाँ पे secant method की जो फार्मूला है नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन फाइंड करने की ये लिखी है, ये भी आपको एग्जाम में लिखनी है और याद रखनी है अच्छी तरह से। ओके, चलिए, तो अभी हमें अप्रोक्सीमेट रूट फाइंड करना है, यानी कि जो भी हमें ये इक्वेशन दिया है उनका सॉल्यूशन फाइंड करना है। तो उसके लिए हम क्या बनाएंगे, एक टेबल बनाएंगे इस तरह से, तो थोड़ा इजी रहेगा कैलकुलेशन करने में। अभी देखिए यहाँ पे टेबल में बहुत सारी कॉलम दी हुई है। पहली जो है वो एन है, वो एक बताता है इटरेशन नंबर बताता है, एन की वैल्यू पे एक्स कितना है वो। दूसरी है यहाँ पे एक्स एन माइनस वन कितना आता है, x n x n plus one, यानी कि ये जो इक्वेशन जो है नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन फाइंड करने का, उसमें जो जो चीज़ चाहिए ना वो सारी हमें फाइंड करनी है by using the table. Okay, और नेक्स्ट क्या है कि f of x n plus one. अभी यहाँ पे इतनी सारी कॉलम की जगह पे आप तीन कॉलम ही लो ना तब भी चलेगा। ओके, ये एक्स एन माइनस वन आप नहीं भी लिखो, एक्स एन प्लस वन भी नहीं लिखो तब भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम है नहीं। वो हम नेक्स्ट वीडियो में जो अगले एग्जांपल है उसके अंदर हम देखेंगे कि इतनी सारी कॉलम्स जो टेबल में लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। आप लो तो भी अच्छा है, ना लो तो बेटर रहेगा, थोड़ा एग्जाम्पल आपका इजी हो जाएगा, यानी कि इजी मीन्स कि आपका टाइम जो है वो थोड़ा बच जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। पहला इटरेशन जो है एन इक्वल टू हम क्या लेते हैं वन, तो एक्स एन माइनस वन में एन इक्वल टू वन रखो तो ये क्या हो जाएगा हमारा एक्स जीरो, तो वो एक्स जीरो इक्वल टू हमें दिया है वन पॉइंट फाइव, वो रखा है। एक्स एन क्या हो जाएगा हमारा एन इक्वल टू वन रखा था एक्स वन हो जाएगा, तो वो भी हमारे पास टू है तो वो भी टू लिखा है। अभी एक्स एन प्लस वन यानी कि वन रखे तो क्या हो जाएगा x one plus one that means x two, तो वो है नहीं है, तो वो हमें ये जो इक्वेशन है उनका यूज़ करके फाइंड करना है। ओके, तो चलिए वो किस तरह से करेंगे, तो सी ये हमारा x zero one point five जो है यानी कि एन माइनस वन वो यहाँ पे रखेंगे वन पॉइंट फाइव, और एक्स एन की वैल्यू टू जो है वो यहाँ पे रखेंगे। बाकी दोनों पे जो फंक्शन आया एफ ऑफ एक्स जीरो यानी कि ये हमारा क्या हो जाएगा f of x n minus one हो जाएगा, और ये एफ ऑफ एक्स वन क्या हो जाएगा f of x n, तो वो यहाँ पे रख दो, एफ ऑफ एक्स एन जो है वो यहाँ पे रख दो और f of x n minus one यहाँ पे और डिनोमीटर में भी, राइट। तो आपका जो आंसर है वो हमारा एक्स एन प्लस वन का यानी कि एक्स टू का आंसर जो है वो कितना आएगा, one point five eight six two. अब ये आंसर आ जाए, बाद में ये x n plus one point यानी कि हमने बोला एक्स टू, ये पॉइंट पे हमारा फंक्शन कितना है वो हमें फाइंड करना है। तो ये जो हमारा एफ ऑफ एक्स का जो इक्वेशन है उसमें एक्स इक्वल टू क्या रखना है हमें, one point five eight six two रखना है। तब जाके हमारा x n plus one point पे फंक्शन कितना है वो हमें मिलेगा f of x n plus one. Getting? तो ये बहुत ईजी है। तो ये आंसर आ गया हमारा minus zero point one eight one four. अभी नेक्स्ट इटरेशन में हम एन इक्वल टू टू लेंगे, तो ये यहाँ पे एक्स एन माइनस वन में हम टू रखेंगे तो आंसर क्या आएगा, टू माइनस वन मतलब कि एक्स वन। तो एक्स वन तो हमने ऑलरेडी लिखा है, एक्स वन कितना है टू, यानी कि ये उनको यहाँ पे लिख दो। Then यहाँ पे हम रखेंगे तो क्या आएगा, टू रखेंगे तो एक्स टू, तो एक्स टू अभी अभी हमने फाइंड किया वो कौन सा आया, देखो ये one point five eight six two, उनको यहाँ पे रख दो। तो ये दो वैल्यू तो आ गई। अब ये दो वैल्यू जो है वो हमें ये इक्वेशन के अंदर रखना है, ओके। और ये दोनों वैल्यू पे फंक्शन कितना आता है वो भी रखना है। तो सिंपल है, तो ये तो हमें मिल गया, ये जो टू है वो हमारा एक्चुअली यहाँ पे हो जाएगा एक्स एन माइनस वन और ये one point five eight six two है वो हो जाएगा हमारा एक्स एन। तो ये, ये दो वैल्यू तो हम यहाँ पे रख देंगे, बट ये एफ ऑफ एक्स एन कहाँ से रखेंगे, तो सी ये जब टू है तब हमारा फंक्शन कितना आता है वो हमें पता है, ये वाला। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, f of x n minus one हो जाएगा अभी। और एफ एक्स एन क्या हो जाएगा, तो ये एक्स एन की वैल्यू कितनी है one point five eight six two, और ये वैल्यू पे हमारा आंसर कितना आया था, देखिए ये वाला, तो ये हमारा क्या हो जाएगा एफ ऑफ एक्स एन। तो ये दो वैल्यू भी रख दो फंक्शन की, तो हमारा आंसर आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट आंसर आएगा एक्स का, वो उसको क्या बोलेंगे हम, अभी एन इक्वल टू टू है तो x n plus one that means हमारा क्या हो जाएगा एक्स थ्री, तो एक्स थ्री का आंसर क्या आएगा ये one point six zero nine eight आएगा। अब ये पॉइंट पे ये जो भी आंसर आया हमारा, ओके, तो ये जो है वो हमें रखना है अभी कहाँ पे, ये फंक्शन का जो इक्वेशन है वहाँ पे x equal to क्या रखना है, ये one point six zero nine eight. तो हमें ये x3 point पे जो फंक्शन है वो मिलेगा ये minus zero point zero four seven eight four. तो ये इटरेशन भी कंप्लीट हो गया। अभी हम क्या करेंगे, नेक्स्ट इटरेशन फाइंड करेंगे। तो n equal to क्या लेंगे, थ्री। तो यहाँ पे थ्री रखेंगे n equal to, तो ये क्या हो जाएगा हमारा x टू। ओके, तो ये एक्स टू हो जाएगा। तो ये एक्स टू कहाँ से मिला हमें, ऑलरेडी हमने फाइंड किया था ना, ये एक्स टू ही था, तो ये हमारा मिला। देन ये क्या हो जाएगा हमारा एक्स थ्री, तो एक्स थ्री अभी अभी हमने फाइंड किया ये, तो ये लिख दो यहाँ पे ये, तो दोनों वैल्यू मिल गई। ये दोनों वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी हमारा एक्स टू यानी कि एक्स एन माइनस वन हो जाएगा, और ये एक्स थ्री that means हमारा क्या हो जाएगा एक्स एन। तो दोनों वैल्यू जो है वो यहाँ पे रख दो। उसके बाद हमें क्या चाहिए, फंक्शन चाहिए। तो फंक्शन जो है क्या आएगा, तो यहाँ पे f of x n minus one चाहिए। तो ये जो one point five eight six two पे हमारा आंसर क्या था ये, तो ये हमारा क्या हो जाएगा अभी f of x of n minus one हो जाएगा। ओके, ये वाला। और ये जो पॉइंट है ये one point six zero nine eight, वहाँ पे फंक्शन कितना आया देखो अभी ये, तो ये जो है अभी मैं और कलर बताता हूँ आपको, ये पैरेट कलर से मैं सर्कल कर रहा हूँ। ये जो है वो हमारा क्या हो जाएगा एफ ऑफ एक्स एन हो जाएगा। तो आप अच्छी तरह से देखिएगा कि कौन सा फंक्शन कौन से पॉइंट पे क्या आता है, राइट, कौन सा लेना है। तो ये दोनों फंक्शन हमें लेने हैं और ये दो पॉइंट, तो हमें ये इक्वेशन में रखेंगे तो नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन मिलेगा यानी कि फोर, एक्स फोर मिलेगा हमें, राइट, क्योंकि एन इक्वल टू क्या है थ्री है, तो एन प्लस वन यानी कि फोर, तो आंसर क्या आएगा हमारा ये one point six one eight three, वही हमारा क्या है एक्स एन प्लस वन। अभी ये पॉइंट के ऊपर हमें फंक्शन कितना है वो चाहिए, तो x की जगह पे ये पूरा जो इक्वेशन है वहाँ पे x की जगह पे हमें क्या रखना है one point six one eight three रखना है। तो फंक्शन का आंसर हमारा आएगा ये zero point zero zero one three आएगा। ओके, तो अभी हमें सेम प्रोसीजर फॉलो करनी है एन इक्वल टू फोर लेके। तो ये जो है हमारा यहाँ पे ये क्या हो जाएगा एक्स थ्री हो जाएगा। ये मैं सर्कल बना रहा हूँ, ये क्या हो जाएगा एन माइनस वन मतलब एक्स थ्री, और ये क्या हो जाएगा हमारा एक्स फोर हो जाएगा, राइट।
तो ये दोनों की वैल्यू कहाँ से मिलेगी हमें, तो एक्स थ्री अभी अभी हमने फाइंड किया था, ये यहाँ पे लिखो, और एक्स फोर यानी कि ये जो है वो यहाँ पे लिख दो। अब ये दोनों के लिए फंक्शन चाहिए हमें, तो एफ ऑफ जो है वो कहाँ से आएगा, देखिए मैं निकाल देता हूँ। ये पॉइंट पे फंक्शन चाहिए, ये हमारा actually x n minus one हो जाएगा, या हम बोले एक्स थ्री, तो उस पर फंक्शन क्या आएगा, तो देखो ये आएगा, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, f of x n minus one बन जाएगा, ये हमारा इक्वेशन के लिए, राइट। और ये पॉइंट जो है वो एक्चुअली हमारा एक्स एन है, that means हमारा एक्स फोर है। तो ये पॉइंट पे हमारा फंक्शन कितना था, देखो ये, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एफ ऑफ एक्स एन हो जाएगा। तो ये सारी वैल्यू आप ये इक्वेशन में रखो, तो next approximation n x n plus one, तो यहाँ पे एन इक्वल टू फोर है, तो हमें क्या मिलेगा, एक्स फाइव मिलेगा, राइट। सो एक्स फाइव हमें कितना मिला, देखिए ये one point six one eight zero. So ये एक्स की जगह पे ये पूरा इक्वेशन में one point six one eight zero आप रखो तो ये आपका फंक्शन आ जाएगा, राइट। सो यहाँ पे हम स्टॉप करते हैं, क्यों, क्योंकि यहाँ पे कुछ दिया नहीं है, बट कुछ नया नहीं दिया है, तो हम क्या कंसिडर करेंगे कि हमें जो आंसर जो है वो correct up to three decimal places तक हमें करना है, राइट। सो डेसिमल पॉइंट के बाद थ्री डिजिट हमारा सेम आ जाए सक्सेसिव अप्रोक्सीमेशन के अंदर, तो हम वहाँ पे स्टॉप कर देंगे। तो सी यहाँ पे देखिए एक्स की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, एक्स एन प्लस वन वाली, वही हमारा आंसर है, राइट। तो यहाँ पे one point five eight six आया था, यहाँ पे सिक्स जीरो नाइन तो डिफरेंट है, यहाँ पे क्या है सिक्स वन एट, वो भी इनके कंपेयर में, ये दोनों को कंपेयर करो तो डिफरेंट है। बट देखो यहाँ पे ये क्या है हमारा, ये एक्स फोर है one point six one eight three आया, और ये जो नेक्स्ट है वो है हमारा एक्स फाइव है one point six one eight zero. तो up to three decimal places हम कंसिडर करें तो ये सिक्स वन एट, ये तीन जो है डेसिमल पॉइंट के बाद तीन डिजिट और ये तीन डिजिट, ये दोनों में कैसे है, सेम है। तो ये हमारा आंसर आ गया है। यहाँ पे हम स्टॉप कर देंगे तो हमारा फाइनल आंसर क्या रहेगा, ये, ओके, ये हमारा क्या हो जाएगा, उसको बोलो एक्स फाइव, तो एक्स फाइव या तो रूट, हमने जो फिगर में बताया एक्स स्टार उसको बोला था एक्स स्टार, या तो आप डायरेक्टली लिख दो एक्स। सो ये जो हमें इक्वेशन दिया हुआ है उसका ये अप्रोक्सीमेट रूट या we can say that solution जो है वो कितना आया हमारा, ये one point six one eight zero, right. ये हमारा आंसर आ गया। बहुत ही ईजी मेथड है, आपको हर एक मेथड में सिर्फ नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन वाले एक फार्मूला याद रखनी है और इनिशियल जो पॉइंट है वो फाइंड आउट करना है। उसके बाद सारी की सारी जो सभी मेथड जो हमने देखी अभी सभी में एक ही काम करते हैं, ये टेबल बनाता है इटरेशन डिफरेंट डिफरेंट लेके नेक्स्ट अप्रोक्सीमेशन फाइंड करके, और जो हमारा आंसर्स है, जो रूट फाइंड करना है उसके नज़दीक हम जाते हैं हर एक अप्रोक्सीमेशन के बाद। ओके, तो चलिए आज हम इस वीडियो में यहाँ पे हम स्टॉप करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में यही मेथड के बेस पे हम और एग्जांपल देखेंगे। ओके।